हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग सब? आई होप आपने नीचे टैगलाइन पढ़ लिया होगा, मैंने लिखा है क्यों आप LAW में अच्छे नंबर नहीं लेके आते। क्योंकि प्रॉब्लम्स देखो, जो बेसिक्स हैं कि अगर मैंने कॉन्सेप्ट नहीं है या मेरे को लिखना नहीं आता तो उनकी वजह से तो चलो प्रॉब्लम्स होती ही होती हैं, वो तो मैं मानता हूं। लेकिन उसके बाद भी जिनकी ये प्रॉब्लम्स नहीं है वो भी अच्छे नंबर क्यों नहीं लेके आ पाते। तो आज मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं कुछ प्रेजेंटेशन ट्रिक्स, हैक्स, जिनको आप अपने स्टडी रूटीन में ला सकते हो, मतलब स्टडी रूटीन नहीं, पेपर प्रेजेंटेशन टेक्निक्स में इंट्रोड्यूस कर सकते हो, जिसकी वजह से आपके पांच सात नंबर तो ऐसे ही बूस्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो भैया अब इस video को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने नहीं किया है, क्योंकि इस पर भी बहुत सारा कंटेंट आने वाला है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कल ग्यारह बजे यहां पर आने वाला है अकाउंट्स का एबीसी एनालिसिस। उसके बाद मैथ्स, जिस दिन LAW का पेपर खत्म होगा छब्बीस तारीख को, उस दिन रात को आने वाला है मैथ्स का पेपर एनालिसिस, एबीसी एनालिसिस, कि कौन से टॉपिक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे बहुत सारा कंटेंट आप लूज कर दोगे। तो आइए सर प्रेजेंटेशन टेक्निक्स में आते हैं। सबसे पहली चीज जो आपको ध्यान रखनी है इस जो 15 मिनट्स आपको मिलते हैं रीडिंग टाइम के, ठीक है, उसमें आप एट द मैक्स, ठीक है, ये याद रखिएगा, सिर्फ थ्री क्वेश्चंस पढ़ेंगे, ठीक है, ओनली। आपको पेपर में बस वो तीन क्वेश्चन खोजने हैं जो आपको पास करवा दे। ठीक है, सबसे पहले आप लास्ट क्वेश्चन सिक्स LAW के पार्ट का भी और लास्ट ही क्वेश्चन लास्ट ही क्वेश्चन बीसीआर के पार्ट का भी देखेंगे, वो सबसे इजीएस्ट क्वेश्चन होता है। आप पूरा पेपर पढ़ने पर अपना टाइम नहीं बर्बाद करेंगे, क्योंकि सर आप नहीं पढ़ पाएंगे, ठीक है। और इस टाइम पीरियड में अगर कोई लिखना शुरू कर दे, हालांकि एग्जामिनर लिखने तो देता नहीं है, बट अगर आप फिर भी लिखना शुरू कर दें तो भैया आप ये समझ लीजिए कि आप अभी तो लिख ही रहे हैं, आप नवंबर में फिर से लिखेंगे। एकदम सीधी सीधी बात मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। तो पहला टिप ये है कि ये जो पंद्रह मिनट का पीरियड है इसको ढंग से यूटिलाइज करिए, ऐसा ना हो कि ये आपको वापस से पढ़ना पड़े पेपर, ठीक है। तो पहले सबसे पहले आपको तीन क्वेश्चन खोज लेने हैं, जो तीन क्वेश्चन आप पक्के से अटेम्प्ट करने वाले हो, जिससे आप पेपर पास कर लोगे, ठीक है। बीसीआर का लास्ट क्वेश्चन, LAW का क्वेश्चन और उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर LAW का इजी क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तो ये आप देख लो पहले। उसके बाद सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, चाहे आप LAW फर्स्ट करो या बीसीआर करो, फर्स्ट, फर्स्ट या तो आप LAW करो और बीसीआर, बट आप जो भी करो कंप्लीट दैट, कंप्लीट दैट। मतलब आप ऐसे नहीं करोगे कि आपने एक क्वेश्चन LAW का किया, एक क्वेश्चन बीसीआर कर रहे हो, एक क्वेश्चन LAW किया, एक क्वेश्चन बीसीआर कर रहे हो। पे एग्जामिनर आपसे दुखी होके आपका पेपर चेक नहीं करेगा, मैं बता रहा हूं। जो भी आप सिलेक्ट करो, ठीक है, फर्स्ट उसको पूरा खत्म करो। आप सिलेक्शन कैसे करोगे वो डिपेंड करता है आपको ज्यादा कॉन्फिडेंस किसमें, आपको LAW में ज्यादा कॉन्फिडेंस है आप LAW में जाइए, आपको बीसीआर में ज्यादा कॉन्फिडेंस है आप बीसीआर में जाइए। द चॉइस इज योर्स, ठीक है, आपको अपने हिसाब से करना है, ये कोई गाइड नहीं करेगा, आपकी अपनी कॉन्फिडेंस पर है। अब देखो सर, बीसीआर वो बच्चा करना प्रेफर करता है कि भैया पहले मैं पासिंग सिक्योर कर लूं, बीसीआर इजी है, उसके बाद LAW में चलूंगा। तो कुछ बच्चे ऐसा भी सोचते हैं कि मैं पहले LAW अटेम्प्ट कर लूं, मेरा दिमाग फ्रेश है, LAW केस स्टडी बढ़िया बैठ जाएगी दिमाग में, उसके बाद दूसरा करूंगा। चॉइस इज योर्स। मैं अगर होता मैं तो पहला वाला करता हूं हमेशा, क्योंकि जब फ्रेश हो सबसे पहले अपनी स्ट्रेंथ हटाओ, स्ट्रेंथ करके खत्म करो, स्ट्रेंथ इन पॉइंट, क्योंकि उसमें गलती होनी ही नहीं है मेरी, क्योंकि वैसे भी वो 60 मार्क्स का है, बीसीआर तो 40 का है, पर दूसरे तरफ में भी सोच सकते हो कि पहले पास होने का सीन करो, तो depends upon you how you choose. अब सबसे important presentation technique, question, question number on centre of the page. Question number जो आपका है ना वो एकदम पेज के सेंटर पर होना चाहिए, ठीक है। इवन जो आप उसका सब टॉपिक भी लिख रहे हो ना वो भी सेंटर में। जैसे फॉर एग्जांपल आपने किया क्वेश्चन 2, तो आप ऐसे लिखोगे क्वेश्चन 2 पार्ट ए, ठीक है। नेक्स्ट वाले जाओगे उसमें अब ए खत्म हुआ, ए के नीचे लाइन खींचा बी, ऐसे करके आप मूव करोगे। नेक्स्ट और point number 4, every question on fresh page, on fresh page. आप हर क्वेश्चन फ्रेश पेज पर स्टार्ट करोगे। Every question has to be on a fresh page, ठीक है। पॉइंट नंबर 5, जब आप केस स्टडी लिख रहे हो, ठीक है, always write the section name. मतलब section name in the sense section number वाला नहीं बोल रहा, मतलब पहले आप LAW लिखोगे, फिर आप प्रोविजन लिखोगे, सॉरी LAW के बाद आप लिखोगे फैक्ट्स, तो मतलब आपको LAW लिखना है, अंडरलाइन करना है, फिर LAW लिखना है, ठीक है, जो आंसर है, फैक्ट लिखना है, फैक्ट वर्ड लिखना है, अंडरलाइन करना है, फिर फैक्ट्स लिखने हैं, फिर कंक्लूजन लिखना है, ठीक है, और अंडरलाइन करना है और फिर कंक्लूजन लिखना है। तो case study has to be divided in 3 parts, law, fact and conclusion. Point number 6, Point number six, underline important points. ठीक है, आपके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स या सेंटेंसेस हैं उसको आप अंडरलाइन करेंगे। अब एक बच्चा मेरे को बोलेगा सर इतना टाइम कहां मिलता है एग्जाम में, ठीक है भाई कोई दिक्कत नहीं है, तो तुम एक काम करो एटलीस्ट पहले दो क्वेश्चन में तो कर लेना, उतना तो टाइम रहता है ना, पहले दो क्वेश्चन में कर लेना। स्टार्टिंग नीट करोगे उसको एक दिमाग में प्रेजेंटेशन हो जाएगी कि बच्चा साफ काम कर रहा है, नंबर भी अच्छे देगा। ठीक है, तो नीट प्रेजेंटेशन हो जाएगी। दूसरा सेवेंथ, ये लास्ट है और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, try to finish the paper in two hours forty five minutes. क्यों बोल रहा हूं वो समझो, ठीक है, क्यों बोल रहा हूं वो समझो, because you will be needed re reading time. क्योंकि LAW में बहुत बार ऐसा होता है, ठीक है, मेरे साथ भी होता है कि आप सोच कुछ और रहे हो थॉट, लिखते लिखते आप सेंटेंस के बीच के एक दो वर्ड भूल जाते हो। आपने काफी बार देखा भी होगा, सबके साथ होता है, मेरे साथ तो क्लास में भी होगा कि आप दिमाग में बोल लेते हो, लिखते नहीं हो और आगे बढ़ जाते हो, आपको लगता है आपने लिख दिया है लेकिन सेंटेंस का पूरा मीनिंग ही चेंज हो जाता है उसकी वजह से। तो री रीडिंग के लिए आप 15 मिनट्स रख लो जिसमें आप एडिटिंग कर लो अपने आंसर्स की, ठीक है, कि एडिटिंग दी आंसर्स कि क्या क्या चीजें, ठीक है, क्या क्या चीजें मतलब छूट गई हैं उनको आप डाल लीजिए, क्या गलत हो गया उसको सही कर लीजिए। अच्छा एक और चीज, नो ओवर राइटिंग। आप पेपर में ओवर राइटिंग अवॉइड करिए। थ्योरी पेपर है, ओवर राइटिंग होने से बहुत खराब लगता है, ठीक है। सो कैंसिलेशन नहीं, अगर आपको कोई चीज नहीं, मतलब मान लीजिए आपने गलत लिख दी, मान लीजिए आपने गलत लिख दिया, आप उसको कैंसिल आउट करिए, बगल में लिख दीजिए, लेकिन उसी के ऊपर घिचपिच घिचपिच मत करिए। सो डोंट ओवर राइट, ठीक है, no need to overwrite, don't do it. Next, सबसे इंपॉर्टेंट, नो शॉर्ट फॉर्म्स। आप कोई शॉर्ट फॉर्म नहीं यूज करेंगे, कोई आईसीए, आईपीए, सोगा, ये सब स्ट्रिक्ट नो नो है। पूरा फुल फॉर्म लिखेंगे, नहीं पता है ना, अगर न, मतलब अगर शॉर्ट में लिख रहे हैं, इंस्टीट्यूट इसके नंबर भी काट सकता है। कोई शॉर्ट फॉर्म आपको नहीं यूज करना, ठीक है, कोई शॉर्ट फॉर्म नहीं यूज करना, ठीक है। इवन एसी भी नहीं लिख के अकाउंट लिखवाते हैं, पता है, पूरा अकाउंट्स में, ठीक है। फिर आया दसवां, ठीक है, टेंथ, ठीक है, ये की हेडिंग्स है, आपको बस इतनी चीजें दिमाग में रखनी है और ये बेसिक चीजें हैं, ऐसा नहीं है कि कोई बहुत बड़ा धांसू चीज, अ, है। कुछ कुछ चीजें हैं जो यूनिक है, जैसे कि ये 2.45 आवर्स वाला खत्म करने वाला 2 आवर्स 45 मिनट्स में, ओवर राइटिंग नहीं करना है, शॉर्ट फॉर्म नहीं यूज करना है पेपर में, ठीक है, हर क्वेश्चन नए पेज पर शुरू करना है। और अगर if, if any sub part is left, अगर कोई सब पार्ट आपका छूट जाता है, लीव स्पेस फॉर इट। अब सर कितनी स्पेस छोड़ें? अरे भाई ज्यादा छोड़ देना, वो पेपर के लिए तुमने ऑलरेडी पैसा दे रखा है, ऐसा नहीं है आईसीएआई वापस से पैसा मांगेगा। So guys these are your 10 different presentation tips जो मैंने आपके लिए बनाई है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको ऐसे ही वीडियोस और चाहिए, चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you so much for watching. अगला वीडियो इस पे कल आएगा, अकाउंट्स का ABC analysis. Okay, bye bye, see you, tata.